इस लेक्चर में हम Separation of boundary layer समझेंगे। तो देखिए, पहले हम डेफिनेशन इसकी समझते हैं। Due to some change in shape of the body और position of the body, a point comes when the boundary layer can't able to stick with the solid body. If flowing fluid cannot give sufficient kinetic energy to overcome the resistance offered by the solid body, then boundary layer separation starts. देखिए किस तरीके से, मान लीजिए ये आपका कोई सरफेस है और ये देखिए ये आपको Boundary Layer नज़र आ रही है, ऊपर नज़र आ रही है, यहाँ पे, यहाँ पे Boundary Layer का सेपरेशन हो रहा है। तो Boundary Layer का सेपरेशन क्यों हुआ? क्योंकि देखिए जब आपका फ्लूइड इस तरीके से फ्लो करता है तो फ्लूइड आपका यहाँ पे स्टिक हो जाता है, यहाँ पे रुक जाता है। कहाँ पे? ये यहाँ पे Boundary Layer रहती है। यहाँ पे फ्लूइड पार्टिकल की वेलोसिटी कितनी हो जाती है? ज़ीरो हो जाती है। तो यहाँ पे रुकता क्यों है? क्योंकि फ्रिक्शन रहता है यहाँ पे सरफेस पे जो उसको रोक देता है। अब यहाँ पे अगर फ्लूइड को आपको चलाना है तो फ्लूइड के पास क्या होनी चाहिए? सफिशिएंट काइनेटिक एनर्जी होनी चाहिए। अगर काइनेटिक एनर्जी आपकी कम होती जाएगी, कम होती जाएगी तो क्या होगा? फ्लूइड पार्टिकल यहाँ पे क्या होगा? रुक जाएगा। और एक समय ऐसा आएगा जो फ्लूइड पार्टिकल यहाँ से दूर चले जाएगा, फिर यहाँ पे सट के वो नहीं चल पाएगा। तो देखिए ऐसा क्यों होता है। अगर आप इस रीजन में देखेंगे तो यहाँ पे del P upon del X is less than zero है, मतलब प्रेशर ग्रेडियंट यहाँ पे क्या है? लेस देन जीरो है, मतलब यहाँ पे प्रेशर आपका ज़्यादा है और यहाँ पे प्रेशर, दूसरे साइड प्रेशर आपका क्या है? कम है। तो आपका फ्लूइड आसानी से देखिए इस डायरेक्शन में आपका फ्लो हो रहा है। फिर हम यहाँ से आगे बढ़े, यहाँ से हम आगे बढ़े तो यहाँ पे देखिए एरिया आपका कम हो गया है, एरिया कम हो गया है तो यहाँ पे वेलोसिटी क्या होगी? बढ़ जाएगी, मतलब यहाँ पे आपको प्रेशर क्या होगा? मिनिमम मिलेगा। हम और आगे बढ़े, हम और आगे बढ़े तो यहाँ पे देखिए आपको प्रेशर ग्रेडियंट आपको क्या दिख रहा है? ग्रेटर देन जीरो दिख रहा है। इसका मतलब यहाँ पे प्रेशर क्या है? हाई है। यहाँ पे प्रेशर क्या है? हाई है। और इस साइड प्रेशर क्या हो गया आपका? लो हो गया। अगर यहाँ पे प्रेशर आपका हाई हो गया तो यहाँ पे पानी क्या होगा? अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेगा। ठीक है, वो क्या करेगा? अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेगा। यहाँ पे प्रेशर हाई था तो यहाँ पे पानी इस डायरेक्शन में मूव करा। अब यहाँ पे प्रेशर आपका हाई हो गया तो पानी क्या होगा, अपोजिट डायरेक्शन में यहाँ पे मूव करेगा। मतलब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे कुछ एडिस इस तरीके से फॉर्म हो जाएगी, यहाँ पे खाली जगह मिल जाएगी, मतलब यहाँ पे जो फ्लूइड पार्टिकल है वो यहाँ से उड़ जाएगा, मतलब यहाँ पे बॉन्ड क्या होगा, Boundary Layer सेपरेशन आपका चालू हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे आपको नजर आ रहा है कि यहाँ पे फ्लो आपका क्या हो रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे जो प्रेशर ग्रेडियंट है इसकी वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, मतलब यहाँ पे इस हिस्से में प्रेशर आपका ज़्यादा हो गया, मतलब यहाँ पे बैक प्रेशर आपको मिलेगा, मतलब पानी आपका इस डायरेक्शन में फ्लो होगा। अब हम फिर से इसको देखें, हम क्या-क्या समझ लिए हैं। देखिए, we know that as the flow proceed over a solid surface the boundary layer thickness increases, the velocity profile changes from parabolic to logarithmic. तो वेलोसिटी देखिए, जैसे जैसे फ्लो आपका आगे बढ़ता है तो Boundary Layer आपका इंक्रीज होते जा रहा है। ये देखिए आपको Boundary Layer आपको नजर आ रहा है, ये आपका क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो वेलोसिटी प्रोफाइल जो पैराबोलिक रहती है वो क्या होती जा रही है, लॉगरिथमिक होती जा रही है। देखिए आगे बोलता है the fluid layer adjacent to the solid surface. देखिए जो फ्लूइड लेयर है adjacent to the solid surface है, ये आपका सॉलिड सरफेस है, इसके एडजेसेंट में जो आपका फ्लूइड का लेयर है, यहाँ पे एक लेयर है, has to do work against the surface friction. ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, ये सॉलिड सरफेस है तो इसका क्या होगा, कुछ फ्रिक्शन होगा। तो क्या करना पड़ता है, ये जो फ्लूइड का लेयर है उसको वर्क करना पड़ता है, उसको कार्य करना पड़ता है, किसके अगेंस्ट, फ्रिक्शन के अगेंस्ट कार्य करना पड़ता है। वो कैसे कार्य करता है, by consuming some kinetic energy. आपका काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, कंज्यूम होगी। किसमें कंज्यूम होगी, यहाँ पे जो सरफेस पर फ्रिक्शन फोर्स है उसको ओवरकम करने के लिए। तो देखिए the loss of kinetic energy is recovered from the adjacent fluid layer through momentum exchange process. Momentum exchange process क्या होता है, देखिए मान लीजिए ये आपका सरफेस है, तो सरफेस पे जो फ्लूइड पार्टिकल है उसकी वेलोसिटी जीरो है। हम ऊपर गए तो फ्लूइड पार्टिकल की वेलोसिटी थोड़ी बढ़ी, फिर ऊपर गए तो और बढ़ी, फिर ऊपर गए तो और बढ़ी। तो ऊपर वाला लेयर क्या करेगा, नीचे वाले लेयर पे क्या करेगा, मोमेंटम ट्रांसफर के थ्रू इसको वेलोसिटी देगा। तो क्या होगा, ऊपर वाले की वेलोसिटी और कम होती जाएगी और ये ऊपर वाला इसकी वेलोसिटी और कम होती जाएगी। तो ओवरऑल क्या हो जाएगा, thus the velocity of the layer goes on decreasing. सारी लेयर की वेलोसिटी आपकी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। फिर along the length of the solid body a certain point a stage may come when the boundary layer may not be able to keep sticking on the solid body. अब देखिए आपकी वेलोसिटी कम होती जा रही है जैसे जैसे हम ऊपर जा रहे हैं और ओवरऑल वेलोसिटी भी कम होती जा रही है, तो एक समय ऐसा आएगा कि बाउंड्री आपका ये यहाँ पे नहीं रुक पाएगा। आपका जो लेयर है यहाँ पे जो मिल रही है वो यहाँ पे नहीं रुक पाएगी, वो यहाँ से क्या हो जाएगी, अलग आपकी हो जाएगी। तो in other word, boundary layer will be separated from the surface. This phenomena is called the boundary layer separation. The point on the body at which boundary layer is on the verge of separation from the surface is called point of separation. तो देखिए यहाँ पे आपको नजर आ रहा है ये आपका क्या है, ये पॉइंट ऑफ सेपरेशन है। अब देखिए Boundary Layer सेपरेशन आपको कब मिलेगा, किस कंडीशन में Boundary Layer सेपरेशन आपको मिलेगा। देखिए the flow will not separate. तो इस हिस्से में देखिए फ्लो आपका सेपरेट नहीं होगा, flow will remain attach to the surface. Flow आपका सरफेस से अटैच रहेगा। किस कंडीशन में, जब आपका del P upon del X की वैल्यू लेस देन जीरो है और जब del U upon del Y की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, तब फ्लूइड आपका क्या रहेगा, अटैच रहेगा, मतलब Boundary Layer सेपरेशन आपका नहीं होगा। देखिए del U upon del Y is greater than zero, इसका मतलब क्या, मान लीजिए ये आपका कोई सरफेस है, तो इस सरफेस पे यहाँ पे तो वेलोसिटी आपकी जीरो है। अब देखिए हम ऊपर गए तो थोड़ी सी आपको वेलोसिटी मिली, इसके ऊपर गए तो और वेलोसिटी आपको मिली, इसके ऊपर गए तो और वेलोसिटी आपको मिली, इसके ऊपर गए तो और वेलोसिटी आपको मिली। तो देखिए वेलोसिटी आपकी बढ़ती जा रही है ऊपर टर्म में, तो आपको देखिए वेलोसिटी प्रोफाइल ये आपको इस तरीके का नजर आता है। तो देखिए del U upon del Y is greater than zero, तो देखिए ऊपर वेलोसिटी क्या है, ज़्यादा है, और नीचे वेलोसिटी क्या है आपकी, कम है। तो जब आप del U upon del Y निकालेंगे तो वो ग्रेटर देन आपका जीरो आएगा। और यहाँ पे देखिए del P upon del X is less than zero, del P upon del X less than zero मतलब यहाँ पे प्रेशर आपका हाई है इस साइड, और जैसे जैसे आप इस साइड जाएंगे तो प्रेशर आपका क्या होते जाएगा, कम होते जाएगा, तभी तो del P upon del X की वैल्यू लेस देन जीरो आएगी। तो ये जो कंडीशन है, अगर ये कंडीशन आपकी सेटिस्फाई होती है तो आपका क्या रहेगा, फ्लो आपका सेपरेट नहीं होगा, Boundary Layer सेपरेशन नहीं मिलेगा आपको। अब the flow is on the verge of separation, किस कंडीशन में फ्लो आपका सेपरेशन होने की कंडीशन में आ जाएगा, तो देखिए कब आएगा, जब del P upon del X की वैल्यू इक्वल टू जीरो हो जाए और del U upon del Y, Y equal to zero equal to कितना हो जाए, जीरो हो जाए, तो उस कंडीशन में जो फ्लो रहेगा उस स्थिति में आ जाएगा जब वो आपके सॉलिड सरफेस से वो सेपरेट होने की स्थिति में आ जाएगा। अब फ्लो आपका सेपरेट कब हो जाएगा, देखिए तीसरे इस, इस वाले स्टेज में आपका जब del P upon del X की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो हो जाए और del U upon del Y की वैल्यू लेस देन जीरो हो जाए, ठीक है, तब ये ग्रेटर देन जीरो होगा तो ये लेस देन जीरो होगा, तो उस कंडीशन में आपका क्या होगा, फ्लूइड आपका सेपरेट हो जाएगा, किससे, Boundary Layer से। अब देखिए Boundary Layer का सेपरेशन हो गया, ठीक है। उससे क्या होगा, देखिए जब फ्लूइड यहाँ पे देखिए ऐसा फ्लो कर रहा था, क्लोज टू सरफेस चल रहा था, तो यहाँ पे स्किन फ्रिक्शन आपको मिल रहा था। जब Boundary Layer से वो अलग हो जाएगा तो आपको ड्रैग फ्रिक्शन मिलने लगेगा। जब ड्रैग फ्रिक्शन आपको मिलेगा तो उसके कारण क्या होगा, फ्लूइड पार्टिकल की वेलोसिटी कम होती जाएगी, मतलब एनर्जी लॉसेस आपको मिलने लगेंगे। तो ये होता है जब Boundary Layer सेपरेशन होता है। तो हमको प्रिकॉशन लेना रहता है कि Boundary Layer सेपरेशन ना हो। देखिए, if the boundary layer separation has occurred then there will be more drag friction than the skin friction. जब Boundary Layer सेपरेशन होगा तो ज़्यादा क्या हो जाएगा, ड्रैग फ्रिक्शन हो जाएगा और स्किन फ्रिक्शन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। स्किन फ्रिक्शन और ड्रैग फ्रिक्शन हम पढ़ चुके हैं पहले। Skin friction is along the surface of the entire body. Skin friction कहाँ पे होता है, surface of the entire body पे आपका होता है, ठीक। और देखिए ड्रैग फ्रिक्शन रिड्यूस होने से, द ड्रैग फ्रिक्शन क्या करेगा, will reduce the velocity of the fluid, velocity of fluid को रिड्यूस कर देगा, जिससे क्या होगा, वेव फॉर्मेशन भी होगा और उससे एनर्जी लॉसेस होने लगेंगे। अब हमें देखिए Boundary Layer सेपरेशन को प्रिवेंट करना है, रोकना है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, हम देखते हैं। तो देखिए method of preventing the separation of boundary layer R S. तो देखिए पहले स्ट्रीम लाइन बॉडी हमको बनानी पड़ेगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने स्ट्रीम लाइन बॉडी बनाया है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे Boundary Layer सेपरेशन यहाँ पे आपका हो गया, तो उसके कारण क्या होगा, यहाँ पे लार्ज वेक आपको मिलने लगा, ठीक है, जिसके कारण क्या होगा, एनर्जी लॉसेस होने लगेगी। अब देखिए मैंने जब यहाँ पे स्ट्रीम लाइन बॉडी बनाई है तो यहाँ पे स्मॉल वेक मिल रहा है, मतलब एनर्जी लॉसेस इसके कंपेरिजन में क्या हो गया, निग्लिजिबल आपका हो गया। तो उससे क्या होगा, प्रेशर ड्रैग आपका रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। तो स्ट्रीम लाइन बॉडी बनाने से क्या होगा, प्रेशर ड्रैग आपका क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। तो method of preventing the separation of boundary layer में पहला क्या देखा आपने, स्ट्रीम लाइन बॉडी आपने बना ली। सेकंड, हमने आर्टिफिशियल रफनेस प्रोड्यूस कर दी। तो देखिए यहाँ पे आपने देखा होगा ये इस तरीके की बॉल आती है, ठीक है, उसमें क्या रहता है, बाहर के सरफेस रफ रहता है इस तरीके से, जो बेस बॉल रहता है बाहर का सरफेस क्या रहता है, रफ रहता है आपका। और ये आपकी स्मूथ बॉल थी, देखिए अब स्मूथ बॉल थी तो यहाँ पे देखिए आपका वेव फॉर्मेशन आपको इतना मिला, और जब आप रफ फॉर्मेशन लेंगे तो देखिए ये आपकी Boundary Layer सेपरेशन आपको यहाँ पे मिल रहा है, मतलब वेव फॉर्मेशन आपको कम मिल रहा है। अब यहाँ पे वेव फॉर्मेशन कम मिल रहा है, मतलब एनर्जी लॉसेस आपको कम मिलेगी। तो हम क्या करते हैं, आर्टिफिशियल रफनेस क्रिएट कर देते हैं सरफेस के ऊपर, ताकि Boundary Layer सेपरेशन हमको न मिले। तो एक तो स्ट्रीम लाइन बॉडी बना दीजिए, सेकंड आप क्या करिए, आर्टिफिशियल रफनेस प्रोड्यूस कर दीजिए। तीसरा slot near the leading edge कर दीजिए। देखिए यहाँ पे हमने एक स्लॉट बना दिया है, तो जिस भी लिक्विड की वेलोसिटी कम रहेगी वो यहाँ से निकल जाएगा, ठीक। तो इसके कारण भी क्या होगा, Boundary Layer सेपरेशन आपको नहीं मिलेगा। फोर्थ हम क्या करेंगे, हमने सक्शन स्लॉट बना दिया। तो देखिए सक्शन स्लॉट हमने इस तरीके से बना दिया। देखिए लिक्विड आपका इस तरीके से फ्लो होके जा रहा था। अब ये था, इसकी वेलोसिटी कम होती गई, फ्रिक्शन के कारण काइनेटिक एनर्जी और रिड्यूस हो गई, तो ये वाला लिक्विड क्या हुआ, इसके अंदर आ गया और Boundary Layer आपको सेपरेशन नहीं मिला। आगे हम और क्या कर सकते हैं, ब्लोइंग एडिशनल एनर्जी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो लेयर जा रही थी उसकी एनर्जी अगर कम हो रही है तो यहाँ से हम क्या करेंगे, एडिशनल एनर्जी को ब्लो कर देंगे, ताकि ये जो लेयर है जिसकी एनर्जी कम हो रही है उसको एनर्जी मिलती रहे और Boundary Layer सेपरेशन आपका नहीं हो। और हम क्या कर सकते हैं इसमें, आ, हम गाइड वेन्स बना सकते हैं। देखिए ये आपको गाइड वेन्स नज़र आ रही है। तो देखिए अगर ये इस तरीके का है तो Boundary Layer सेपरेशन आपको नहीं मिलेगा। ये देखिए लिक्विड आएगा, यहाँ से सेपरेट आपका नहीं होगा, आराम से लिक्विड आपका इस साइड से इस साइड चला जाएगा। अगर ये ऐसा रहता, अगर ये ऐसा रहता तो देखिए Boundary Layer सेपरेशन आपको मिल जाता। यहाँ पे लिक्विड आता, पहले ये ऐसा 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 चला जाता, तो आपको क्या मिलता, Boundary Layer सेपरेशन आपको इस केस में मिल जाता। तो ये तरीके हम यूज़ करते हैं Boundary Layer सेपरेशन होने से प्रिवेंट करने के लिए कि Boundary Layer सेपरेशन आपका नहीं हो। Thank you.